हेलो फ्रेंड्स, तो पिछले एपिसोड में आप लोगों ने देखा था गाजेले मैन ने ओतामा को किडनैप कर लिया था और फिर वो ओतामा को ले जाता है होल्डेम के सामने, जहां पर होल्डेम उसकी डेविल फ्रूट की पावर के बारे में बात कर रहा होता है। और फिर हमें दिखाए जाते हैं लूफी लोग जो कि बाकुरा टाउन में पहुंच जाते हैं। एपिसोड की शुरुआत होती है लूफी से, जहां पर लूफी चिल्ला रहा होता है कि ओतामा, हम लोग यहां पर तुम्हें बचाने के लिए आ गए। तो यहां पर जो ओकीकू होती है वो लूफी का मुंह बंद कर देती है और बोलती है कि तुम यहां पर ऐसे नहीं चिल्ला सकते हो। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि कुछ लोग वहां पर आते हैं और वो अपनी नोटबुक बाहर निकालते हैं और चेक कर रहे होते हैं क्या लूफी लोगों ने इस टाउन को छोड़ा है, कुछ ऐसा रिकॉर्ड इस नोटबुक में है। तो उन्हें नोटबुक में कोई भी रिकॉर्ड नहीं मिलता है लूफी लोगों का। तो यहां पर वो बोलते हैं कि तुम लोग कौन हो। तो यहां पर लूफी ओकीकू से बोलता है कि मैं यहां पर ऐसा क्यों नहीं कर सकता हूं। तो ओकीकू उन्हें बताती है कि तुम यहां पर जितने भी लोग देख रहे हो ना, ये सब किडनैपिंग से जुड़े हुए हैं। यहां पर तुम्हें कोई नहीं बताएगा कि ओतामा कहां पर है और यहां पर हम कोई भी गड़बड़ी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर हमने कोई यहां पर सीन क्रिएट करा तो ये चीज ओतामा को खतरे में डाल सकती है। तो यहां पर लूफी बोलता है कि मैं समझ गया हूं। तो तभी लूफी अपनी सुप्रीम किंग हाकी का यूज करता है और वहां पर जितने बंदे होते हैं उन्हें नॉक कर देता है। इसके बाद लूफी लोग आगे बढ़ जाते हैं। तो यहां पर जोरो बोलते हैं कि हम लोग ओतामा को ढूंढेंगे कैसे। तो यहां पर ओकीकू बोलती है कि अगर यहां के लोगों से हमने पूछने की कोशिश करी तो ये लोग हमें कुछ नहीं बताएंगे। लूफी बोलता है कि ये लोग देखने में नॉर्मल लग रहे हैं और मुझे नहीं लगता कि ये हमसे लड़ने वाले हैं। ओकीकू बोलती है कि तुम सही कह रहे हो, ये 20 साल पहले तक नॉर्मल थे, लेकिन जब यहां पर ओरोची के सबॉर्डिनेट आए, उन्हें जो घर यहां पर अच्छा लगा उस पर इन्होंने कब्जा कर लिया और यहां के लोगों को यहां से भगा दिया। तो अब ये सब जो एरिया है वो ओरोची के अंडर में आता है, तो कोई भी इंसान हमारी यहां पर मदद नहीं करने वाला है। इसके बाद हमें उराशिमा दिखाया जाता है जो कि अपने पाम से एक बंदे को उड़ा देता है, क्योंकि वो एक सुमो मैच खेल रहा है और वो इंसान उड़ता हुआ सीधा लूफी के पास आता है। इसके बाद इन्हें पता पड़ता है कि टाउन में कुछ तो चल रहा है। इसके बाद हमें उराशिमा दिखाया जाता है जिसे वन ऑन वन में सुमो मैच में कोई भी नहीं हरा पा रहा होता है। तो वो एक अनाउंसमेंट करता है कि एक काम करो, इस रिंग में जितने बंदे आ सकते हैं वो सब आ जाओ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पर अब दो बंदे उराशिमा से लड़ने के लिए आते हैं, लेकिन उराशिमा उन दोनों को बहुत आराम से हरा देता है। इसके बाद उराशिमा को चैलेंज करने के लिए तीन बंदे मैदान में आते हैं और तभी उराशिमा की नजर पड़ती है कि भैया मैदान में ओकीकू आ गई है। तो यहां पर अपनी ताकत का प्रदर्शन करने के लिए उराशिमा उन तीनों को एक ही थप्पड़ में उड़ा देता है और फिर अपनी दीवानगी वाली निगाहों से ओकीकू को देख रहा होता है। फिर जो लोग होते हैं वो आपस में बात कर रहे होते हैं कि ये वही लड़की है जिससे उराशिमा शादी करने वाला है। इसके बाद जो उराशिमा होता है वो अपने चेले चपाटों को मैदान में भेजता है और बोलता है कि ओकीको को यहां पर उठा लाओ। तो यहां पर जब ये लोग उठाने के लिए जाते हैं तो लूफी और जोरो कुछ सुमो रेसलर्स की मार लगा देते हैं, लेकिन एक सुमो रेसलर ओकीकू को उठाकर सीधा उराशिमा के पास पहुंचा देता है। तो वहां पर जो लोग होते हैं वो बोलते हैं कि अरे ये तो वही लड़की है जो टी हाउस में काम करती है, ये तो छोटी सी लड़की है, गंदी सी लड़की है, इसे जान से मार दो। तो यहां पर उराशिमा का दिमाग खराब हो जाता है और वो बोलता है कि तुम सब मेरे लिए बराबर हो, तो मैं ही तय करूंगा कि किसे मुझे पसंद करना है और किसे मुझे पसंद नहीं करना है। तो यहां पर जो उराशिमा होता है वो ओकीकू को गले लगाने की कोशिश करता है, लेकिन ओकीकू अपनी स्वॉर्ड बाहर निकालती है और जो उराशिमा की नॉट होती है उसे वो काट डालती है, जो कि एक सम्मान का प्रतीक होता है, लेकिन वो उसकी धज्जियां उड़ा देती हैं। इसके बाद उराशिमा का दिमाग खराब हो जाता है और वो ओकीकू को मारने के लिए अपनी पूरी ताकत से ओकीकू के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन तभी लूफी मैदान में आता है और वो गोमू गोमू नो सुमो स्लैब से उराशिमा को रोक देता है। इन दोनों के स्लैब जब आपस में टकराते हैं तो जो रिंग होती है वो हिलने लगती है और बहुत सारा प्रेशर एकदम से आ जाता है। ये दोनों ही एक दूसरे को पीछे फेंकने की कोशिश करते हैं, लेकिन इन दोनों में कोई भी पीछे खिसकने को राजी नहीं होता है। ये दोनों ही अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल कर रहे होते हैं और इसके बाद ये दोनों पीछे खिसक जाते हैं। अब इन दोनों का बैलेंस गड़बड़ हो जाता है और ये दोनों ही अपने आप को रिंग से बाहर गिरने से संभाल रहे होते हैं। ये दोनों अपनी पूरी कोशिश करते हैं और फिर अपने आप को संभालने में कामयाब होते हैं। इसके बाद जो उराशिमा होता है वो बोलता है कि तुमने मेरे स्लैब के साथ क्या किया है और दूसरी चीज तुम ओकीको के लगते क्या हो। तो यहां पर लूफी बोलता है कि मैं तो कुछ नहीं लगता। तो यहां पर उराशिमा बोलता है कि देखो मैं तुम्हें बताना चाहता हूं कि इसने मेरी बेइज्जती करी है और मैं इसे जान से मारना चाहता हूं, नहीं तो ये लोग मेरा सम्मान करना बंद कर देंगे। लूफी बोलता है ठीक है, तुम मुझे सुमो मैच में हराओ और फिर तुम्हें इसके साथ जो भी करना है तुम कर लेना, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा। और फिर इन दोनों के बीच में ऑफिशियल सुमो मैच शुरू होता है, जहां पर जो उराशिमा होता है वो अपने स्लैब से लूफी के ऊपर अटैक कर देता है, लेकिन लूफी बहुत आराम से उसके स्लैब से बच रहा होता है। इसके बाद जो उराशिमा होता है वो अपने स्लैब की स्पीड को बढ़ा देता है, लेकिन फिर भी वो लूफी का कुछ नहीं बिगाड़ पा रहा होता है। जो लोग मैच देख रहे होते हैं उन्हें बहुत ज्यादा मजा आ रहा होता है और वो लोग लूफी को सपोर्ट कर रहे होते हैं। इसके बाद जो लूफी होता है वो उराशिमा को उठाने की कोशिश करता है, लेकिन यहां पर जो उराशिमा होता है वो अपने स्लैब से लूफी के ऊपर हमला कर देता है। लूफी उसके स्लैब को रोक देता है और फिर दोबारा उराशिमा को उठाने की कोशिश करता है। यहां पर अब उराशिमा लूफी को पकड़ता है और उसे उठा के बाहर फेंक देता है, लेकिन लेकिन यहां पर लूफी अपने हाथ लंबे करता है और फिर दोबारा रिंग में पहुंच जाता है। जिसके बाद जो उराशिमा होता है वो दो इलीगल मूव का यूज करता है, जिसमें पहला मूव होता है ईयर स्प्लिटर और दूसरा होता है आई स्प्लिटर। इसके बाद लूफी बोलता है कि जो तुम टेक्निक का यूज कर रहे हो ये दोनों इलीगल टेक्निक हैं, लेकिन यहां पर उराशिमा बोलता है कि मैं कुछ भी कर सकता हूं क्योंकि मैं एक योकोजुना हूं। जिसके बाद लूफी बोलता है कि ठीक है भाई। इसके बाद हमें होल्डेम के चेले दिखाए जाते हैं जो कि होल्डेम को बताते हैं कि एक लेडी ने उराशिमा की नॉट को काट डाला है। जिसके बाद होल्डम बोलता है कि मुझे उससे कोई भी लेना देना नहीं है, तुम्हें दिख नहीं रहा कि मैं अपना काम कर रहा हूं। तो यहां पर जो ओतामा होती है वो होल्डेम से बोलती है कि मुझ पर रहम करो और जो तुम्हारा बबून है मैं तुम्हें उसे वापस कर दूंगी। होल्डेम बोलता है कि ऐसे कैसे काम चलेगा, मैंने सुना है कि तुमने कुजुकी क्लैन का नाम लिया था, तुम जानती हो ना कि कुजुकी क्लैन का नाम लेना कितना बड़ा क्राइम है, तो तुम्हें उसकी पनिशमेंट तो मिलेगी और उसके हाथ में प्लास होता है। इसके बाद हमें उराशिमा दिखाया जाता है जो कि लूफी से बोलता है कि मेरे रास्ते से हट जाओ, मुझे ओकीकू को जान से मारना है। तो यहां पर लूफी बोलता है कि मैं तुमसे बोल चुका हूं कि अगर तुम्हें उसे मारना है तो सबसे पहले तुम मुझे हराओ और फिर तुम्हें उसके साथ जो भी करना है तुम कर सकते हो। इसके बाद जो उराशिमा होता है वो अपनी ताकत दिखाता है और वो बोलता है कि मैं यहां का सबसे महान योकोजुना हूं और वो पार बैंक स्लैप नाम की टेक्निक का यूज करता है और इसके बचाव में लूफी अपने हाथ में आर्मामेंट हाकी की कोटिंग करता है और वो उसे रोक देता है। फिर लूफी बोलता है कि अगर तुम एक योकोजुना हो तो मैं वो हूं जो पायरेट किंग बनेगा और वो Gomu Gomu no giant sumo slap नाम की टेक्निक का यूज करता है। और फिर हमें दिखाया जाता है होल्डेम जो कि प्लास से ओतामा का गाल खींच रहा होता है। सही मायने में वो उसके गाल से रसगुल्ला निकालने की कोशिश कर रहा होता है। इधर अब फिर दोबारा हमें लूफी दिखाया जाता है जो कि Gomu Gomu no giant sumo slap technique का यूज करता है और वो उराशिमा को मैदान से उड़ा देता है। उराशिमा उड़ता हुआ सीधा होल्डेम के ठिकाने पर पहुंचता है और फिर वो होल्डेम के ऊपर गिर जाता है। इधर जो ओतामा होती है वो बच जाती है और फिर हमें दिखाए जाते हैं लोग। जब वो जोरो को ध्यान से देखते हैं तो वो बोलते हैं कि अरे ये तो वही है जिसने हमारे मैजिस्ट्रेट को मारा है। जोरो बोलता है तो मैं क्या करूं, और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। मिलता हूं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।